आज की वीडियो में आपको sunscreen use करके दिखाने वाला हूँ आपको sunscreen कैसे लगानी चाहिए। काफ़ी लोगों को sunscreen लगानी नहीं आती, जिसके कारण उनको अच्छे से सन से प्रोटेक्शन नहीं मिल पाती, जिसके कारण फिर उनकी स्किन डार्क वगैरह होने लग जाती है। तो आज की वीडियो में कंप्लीटली यूज़ करके दिखाऊंगा कि कैसे आपको लगानी चाहिए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो कुछ लोग sunscreen को बहुत कम मात्रा में यूज़ करते हैं, बिकॉज काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली रहती है। अच्छी जो sunscreen रहती है जो आपकी स्किन को अच्छे से प्रोटेक्ट कर पाती है। कम से कम आप जो भी sunscreen use कर रहे हो थर्टी एस पी एफ हो उसका या फिफ्टी एस पी एफ होना चाहिए, तभी आपको अच्छे से प्रोटेक्शन मिल पाएगी। अब क्या है कि कुछ लोग sunscreen use करते हैं बिल्कुल कम मात्रा में यूज़ करते हैं, जैसे कि एक कोई भी नॉर्मल क्रीम हम यूज़ करते हैं या मॉइस्चराइजर यूज़ करते हैं उस वजह से यूज़ करते हैं। अब कुछ कंपनीज रहती है sunscreen वाली, पहले तो लगे बताती थी कि आपको इतनी यूज़ करनी होती है, इतनी यूज़ करनी होती है, कुछ बताती थी आपको अच्छे से डोर लगाकर अच्छे से मसलना होता है। अब कुछ कंपनीज बताती कि आपको अच्छे से स्किन पे लेयर लगाकर छोड़नी चाहिए, कुछ कंपनी बताती है कि आपको टू फिंगर्स लेनी चाहिए। तो क्या कौन सा सच है? तो देखो आपको है ना टू फिंगर यूज़ करनी चाहिए, अच्छे से sunscreen की एक लेयर रहनी चाहिए आपकी स्किन पे, जिसके कारण आपकी स्किन पे टैन नहीं आएगा, यूवी रेज आपकी स्किन को हार्म नहीं कर पाएंगी। अब इसका भी प्रोटेक्शन आपको टू आवर्स तक देखने को मिलेगा, ऐसा नहीं कि टू आवर्स के बाद भी आपकी स्किन पे अप्लाई है तो बहुत अच्छे से आपको प्रोटेक्ट कर देगी। अगर आप बहुत ज़्यादा सन के एक्सपोजर में चार बजे तक की जो धूप रहती है, दस बजे से सुबह से लेके चार बजे की जो धूप रहती है वो काफ़ी ज़्यादा आपकी स्किन को डैमेज करती है, तो उस टाइम पे आपको sunscreen use करते रहना चाहिए। मैं पर्सनली बताऊं तो आप sunscreen भी यूज़ करो बट साथ में फेस को भी कवर करके रहो, ठीक है, एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन आपको मिलेगी। इससे आपकी स्किन जैसे कि डस्ट वगैरह, बाहर पोल्यूशन वगैरह वो भी आपकी स्किन पे नहीं आएगा, तो इसलिए आपको ये चीज़ भी फॉलो करनी चाहिए। मेरे अकॉर्डिंग पर्सनली मैं आपको राय दे रहा हूँ, तो ये भी आपके लिए बेटर रहेगा। अब आपको sunscreen मैं यूज़ करके दिखा देता हूँ कितनी sunscreen आपको यूज़ करनी चाहिए। तो देखो आपको टू फिंगर लेनी चाहिए sunscreen, जैसे कि वन फिंगर ये हो गई और टू फिंगर ये हो गई, तो इतनी sunscreen आपको लेनी चाहिए, ठीक है, अपने फेस के लिए। अब मैं इसको लगा कर दिखा देता हूँ, थोड़ी सी गिर गई बिकॉज ये लोशन फॉर्म में है थोड़ी सी, तो इसको आपको अच्छे से अपनी स्किन पे लगा लेना है, ठीक है। इतनी sunscreen आपको यूज़ करनी चाहिए। तो जो भी एरिया आपको कवर करना है कर सकते हो, जैसे कि नेक पे भी मैं अच्छे से लगा रहा हूँ। तो आपको हमेशा सन में जाने से पंद्रह मिनट पहले sunscreen को लगाना है। तो इस वजह से तो इस वजह से एक लेयर टाइप रह जाती है, ये देख सकते हो आप। आइज़ के अराउंड भी आपको यूज़ करनी है बट आइज़ के अंदर नहीं जानी चाहिए, ठीक है। इस वजह से थोड़ा सा आपको मसलना है, तो कुछ टाइम में ये स्किन में एब्जॉर्ब हो जाती हैं।
तो इस वे से आपको एक लेयर बनाकर छोड़नी है। अभी ये क्या है कि गिल्ली पड़ी है मेरी स्किन पे, जैसे आप देख सकते हो वाइट कास्ट सा थोड़ा लग रहा है आपको, तो ये अभी धीरे धीरे ड्राई हो जाएगी। ड्राई होने के बाद ये अच्छे से यहाँ से चला जाएगा, जो भी वाइट कास्ट आपको देखने को मिल रहा है। इसलिए sunscreen को पंद्रह मिनट पहले भी लगाओ ताकि आपकी स्किन में अच्छे से ये पेनिट्रेट कर जाए, जो भी आपकी sunscreen रहती है अच्छे से लग जाए। उसके बाद आप सन में जाओगे तो आपकी स्किन पर कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। तो इस वजह से आपको यूज़ करना है। ये बियर्ड पर लगा नहीं रहा, जो लगी है उसको मैं रिमूव कर रहा हूँ। तो इस वजह से आपको यूज़ करना है। नेक पे भी यूज़ कर लिया। अभी इसको ड्राई होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, कुछ काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी यूज़ किया अपन ने तो थोड़ा सा टाइम लगता है। तो अभी कोई हवा वगैरह भी नहीं यहाँ पे आ रही, जिसके कारण जल्दी से ड्राई हो जाएगी। तो इस वजह से आपको sunscreen को apply करना होता है। तो मैंने आपको प्रॉपरली sunscreen use करनी सिखा दी। इस वजह से आपको sunscreen को यूज़ करना नॉर्मल है, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता, आप इसको लगाकर जा सकते हो। कुछ sunscreen लाइट वेट रहती है, कुछ ज़्यादा ही मतलब अजीब सी रहती है, ग्रीसी कर देती है, तो आपको sunscreen अपनी स्किन टाइप के हिसाब से देख के लेनी होगी। उसके बाद आप यूज़ करोगे, आपको कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। और आपको री अप्लाई करनी होती है, टू आवर्स में री अप्लाई करना है sunscreen को। और साथ में जो मैंने बताया कि अलग से भी आपको प्रोटेक्शन के लिए कवर करके जाओगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। ये एक प्लस पॉइंट आपके लिए हो जाएगा कि आपकी स्किन अच्छे से प्रोटेक्ट रहेगी। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था। तो आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। अगर हेल्पफुल रही तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। बाकी इंस्टा फॉलो कर लेना, कोई क्वारीज रहती है तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज करके पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो थोड़ा सा अभी मैं फेस दिखा दूँ आपको तो किस वे से लग रहा है, शाइनिंग सी आ रही है मेरे फेस में, बट अभी अच्छे से ये एब्जॉर्ब नहीं हुई है, देख सकते हो यहाँ भी थोड़ी सी लगी रहेगी, बट काफ़ी हद तक अब ये चली गई है। कोई वाइट कास्ट नहीं मेरी स्किन पे आपको देखने को मिल रहा और कम्प्लीटली ये लग गई है, इसके अंदर कुछ लगी हुई रहेगी। ये देखो अलग से निकल कर आ रही है, तो ये हल्का हल्का वाइट कास्ट था इसके अंदर जो पड़ी हुई रह गई थी उसके कारण लग रहा है। तो अब देखो ये चला गया बिल्कुल, ठीक है, कुछ भी नहीं है इस वजह से इसके अंदर जो लग गई थी तो दोनों साइड से रिमूव कर दिया इसको। और बियर्ड में भी लगेगी तो इस वजह से रहेगा, बट ऐसा नहीं कि कोई इफेक्ट कर देती है अगर आपकी बियर्ड पे लग जाती है। यहाँ भी यूज़ कर सकते हो, यहाँ कैसे भी यूज़ कर लो। तो इस वजह से इसको यूज़ करने के बाद आप देख सकते हो कैसे लग रही है, ठीक है, बिल्कुल अच्छे से रिमूव हो गई है। ये sunscreen पे डिपेंड करता है आप कौन सी sunscreen use कर रहे हो। तो मेरे वाली sunscreen काफ़ी अच्छी है, ठीक है, ईजिली एब्जॉर्ब हो जाती है, कोई वाइट कास्ट नहीं छोड़ती। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।